अगर जंगल हो, तो शेर तेन्वा चीता शिकार पे निकलते हैं, हिरन बच्चना चाहेगा, लेकिन सूर्यास्त हो जाए तो, कल सुबा देखने के लिए कौन जिन्दा रहेगा, ये प्रकृती तै करती है, इस जंगल में कैसे खब सुबा होगी, ये तै करने वाली प्रकृती नहीं, सिर्फ मैं हूँ, मैं मैं आए करने करे नाए मैं इस का बना दमाका, बना भॉक्ष्ट, बना भेल्स्वाइब प्रबास की सालार के बाद अब फैंस को इसके सिक्वेल पार्ट टू का इंतिजार है इसी को लेकर फिलम के प्रिडोसर ने एक बड़ा अपडेट दिया है उन्होंने खुलासा किया है कि फिलम के सिक्वेल पर काम हो रहा है और ये अगले साल दोजार पच्चीस में रिलीज हो सकती है रादे स्याम साहो और आदी पुरुष के बुरी तरह से फिलॉप होने के बाद प्रबास एक हिट के लिए तरस रहे थे और उनका ये इंतिजार सालार पर जाकर खतम हुआ फिलम 22 दिसंबर को थेटर्स में रिलीज होई और देश बर में लगबग 400 करोड कमा डाले वर्ल्ड वाइड भी फिलम को अच्छा रिस्पॉल्स मिला लगबग 600 करोड का कलेक्शन कर डाला अब फैंस को इसके सिक्वेल का इंतिजार है और प्रेडूसर विजे किंगार दूर ने सालार टू की रिलीज को लेकर मीडिया से बात की है सालार के प्रेडूसर विजे ने पिंक विला को दिये एक इंटरवू में फिलम के सिक्वेल को लेकर जानकारी देते हुए कहा है सालार 2 की स्क्रिप्ट तैयार है और हम किसी भी समय फिलम सुरू करेंगे और पिरसांद भी ऐसा चाहते हैं पिरसांद जल्द से जल्द इसे फिलोर पर लाना चाहते हैं विजे ने आगे कहा हम सालार 2 को साल 2025 में रिलीज करेंगे और उन्होंने यह भी बता कि सब भी सालार के फीड़ बैक से संतुष्ट हैं विजे ने बता कि सालार मुवी दुनिया भर में पिरबास के फैंस के लिए एक फैस्टिवल की तरह है विजे का यह भी कहना है कि सालार पार्ट रिं इसकी मात्र एक जहलक है इसे टेलर की तरह लिए जा सकता है पार्ट टू में एक्सन और भी ज़्यादा बड़े पैमाने पर दिखाया जाएगा आप लोगों को सालार पार्ट रिं कैसा लगा? क्या आप लोग भी सालार पार्ट टू का इंतिजार कर रहे हो मैं कॉमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब करना ना बूलें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में